एक बड़ी कबर के रुख करेंगे बड़ी जानकारी इस बीच ओ रही है वो आपको बता देsis रिवारी से जहां पर कपड़े की दुकान में लगी भीशोनाग कपड़े के दुकान में भीशोनाग लगी है इस वक्त ये बड़ी कबर आपको बता रहे हैं आग लगी है आपको बता दे और तस्विरे आपको दिखा रहे हैं रिवाडी में दरसल कप्ड़े के दुकान में अचानक से आग लग गई और देखते देखते सारा का सारा सामान जो है वो जल कर राक हो गया है तो दमकल विभाग ने आग पर काबू तो पा लिया है आग अग में लाखों के कपड़े जल कर राक हो गया है और रिवारी का मामला दमकल विभाग ने आग पर जिसे से काबू पाया है बताया जा रहा है कि आग देखते देखते काफी जादा फैल गई और इसकी वजह से शौर्ट सर्किट इसकी वजह वताई जा रही है और सारा दुक है कि शौर्ट सर्किट के वजह से ये आग लगी सुरिंद्र गौर्ट संभाता रिवाडी से हमारे साथ जुड़ गए है फोन लाइं पर जाज अनकारी के साथ सुरिंद्र फिलाल आग पर तो काबू पाली आ गया है लिकिन वजह आग लगने के पीछे कि ये पूरी तरीके बजाया जा रहा है और ये कबड़े का शोरूम था जिसमें शौर्ट सर्किट की वजह से आग लगी जिसमें लाकों का समान जलकर राक हो गया तुरंट जो है दुवा निकलते हुए पड़ोसियों ने इसकी सिकायत जो है पुलिस तदा मालिक को दी तो मालिक ने मौके पर आग पर जो है अगनी समन को फौन किया तुरंट गारिया पहुंगी और गारियों ने मौके पर पहुँच कर आग पर काबू पा लिया जी बहुत बहुत शुक्रिया सुरंदर गौर इस समाम जानकारी के लिए तो आग पर काबू पाली आ गया है शौर्ट सर्केट इसकी वज़ा बताय जा रही है और लाखों का कपड़ा जो दुकान में रखा हुआ था वो जलकर राक हो गया है और लाखों का नुकसान जो है वो हुआ है फिलाल आग पर काबू पाली आ गया है सुबह की ये घटना बताई जा रही है जिस दौरान ये आग लगी रिवारी में कपड़े के दुकान ये बताई जा रही है और इससे पहले कि दमकल विबा के गारी महां पहुंचती आग में जलकर सब कुछ राक हो गया कपड़े के शोरूम में ये भी शोराग लगी है